किन उपायों से होगा करवा चौथ का वरत पूरा कैसे करे पूजा किस काम को करने से वाकई लंबी होती है पती की उम्र सुहागी ने भूल कर भी ना करे ये गलतिया भारी होगा नुकसान वरत के दिन किन बातों का रख्य ध्यान जिंदगी भर मिलेगा पती का साथ करवा चौथ ये वो वरत है जिसे हर सुहागिन महिला अपने पती की लंबी उम्र के लिए रखती है और भगवान से एक ही प्रार्थना करती है कि जब तक वो इस धर्टी पर है उसका पती उसके साथ रहे वही ये वरत कई कुवारी लड़किया भी रखती है और अपने होने वाली पती की लंबी उम्र की कामना करती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि करवा चौथ पर वरत के दौरान ऐसी कई बारी किया है जिनके इस्तेमाल से वरत का फल दो दूर बलकि नुकसान ज्यादा होता है दोस्तों इस बार करवा चौथ का वरत 13 अक्टूबर को रखा तो चलिए बिना किसी देरी के आपको बताते हैं कि आखिर करवा चौथ में किन उपायों से सुहागी ने अपनी पती की लंबी उम्र कर सकती है और किन चीजों से आपको दूरी बना कर रखनी है करवा चौथ में इन कामों से रहे दूर इन चीजों का ना करे दान करवा चौथ के दिन कुछ चीजों का दान नहीं करना चाहिए इस दिन सफेद वस्तों का दान करना शुब नहीं माना जाता जैसे कि दूद, सफेद कपड़े, चावल और सफेद मिठाई यसी चीजें दान नहीं करनी चाहिए ऐसा करने से शुबफल की प्राप्ती नहीं होती है करवा चौत व्रत के दिन शांत बने रहना चाहिए इस दिन प्रसंद रहने से व्रत का पूरा फल मिलता है इस दिन ना किसी से अपशब्द कहें और ना किसी से जगड़ा करें यहां तक की किसी को नीचा दिखाने या अपमान करने से भी बचना चाहिए व्रत के दिन कैसे वस्तर करें धारण इस दिन महिलाएं भूल कर भी काले रंग के कपड़े ना पहने क्योंकि हिंदू धर्म में किसी भी शुब कारे में काले रंग को वर्जित माना गया है इसके साथ ही सफेद रंग से भी परहेज करें काले वा सफेद रंग के कपड़े पहनने से व्रत का फल नहीं मिलता है करवा चौत का वरत बहुत ही शुब और पवित्र वरत होता है इस दिन अगर आप कुछ उपाय कर लें तो आपको उसका कई गुना ज्यादा फल मिलता है मानियता है कि इस दिन अगर आप कुछ विशेश उपाय कर लेती है तो पती पतनी के बीच जिंदगी में हमेशा प्यार बना रहता है और घर में मा लक्ष्मी विराजमान रहती है आये जानते हैं कि वे उपाय क्या है अगर आपकी अपने पती के साथ अकसर अनबन रहती है तो उसे दूर करने के लिए आप करवा चौत पर खास उपाय करें इस दिन बेसन से बने 5 लड़ू, 5 केले, 8 शकर के बने 5 पेड़े और 250 ग्राम चने की भीगी दाल गाय को खिला दे कहा जाता है कि ऐसा करने से पती पतनी के बीच मन की गांठ दूर हो जाती है और उनमें लगाव पहले से ज्यादा बढ़ जाता है आर्थिक तंगी से मिलती है निजात महनत के बावजूद घर में पैसा नहीं टिकता आर्थिक तंगी की वज़े से घर में टेंचन रहती है तो आप करवा चौत वाले दिन ओम श्री गर्धी पतय नमह मंत्र का जाब कर भगवान गणेश को हल्दी की पांच-पांच गाठे अर्पित कर दें परिवार पर चढ़ा कर्ज हो जाता है कम अगर आप कर्ज के बोज से तूट चुके हैं हर महीने किष्ट चुकाने के बाद भी कर्ज कम नहीं हो रहा तो करवा चौत वाले दिन भगवान गणेश को घी गुड का भोग लगाएं साथ ही उनसे अपनी समस्या दूर करने के लिए प्रार्थना करें पूजा के बाद उस गुड को किसी गाय को खिला दें मानेता है कि इस उपाय को करने से घर में आमदनी बढ़ने और कर्ज के धीरे-धीरे खत्म हो जाने के योग बनते हैं तो आप भी इस करवा चौत अपनी जरुवत के अनुसार उपाय करें और मा पार्वती को खुश करें Bureau Report, PDN News